चुहें घर में घुज जाए तो परिशान करके रख देते हैं। चुहां आपके कपड़े, किताबे, फर्नीचर, खाने का समान वगेरा किसी भी चीज को नुकसान पहुचा सकता है। इन्हें घर में इधर-धर दोड़ते देखकर बड़ी हैरत होती है। चुहें घर में सिर्फ सामान वगों नुकसान नहीं पहुचाते बलके इनके कारण कई तरह की बीमारिया होने का डर भी होता है। तो यह चुहें आपके पिरिन्टर में घुष जाते हैं। चुहें भी रहते हैं। यह पता करना भी मुश्किल होता है। इनकी फैलाई हुई गंदगी के कारण अजीब सी गंद आती है और अगर घर में चूहां मर जाए तो भ्यानक बद्बू के कारण रहना भी मुश्किल हो जाता है इसलिए जल्दी से जल्दी चूहों से मुक्ती पाएने के उपाए करने चाहिए सो गाईस महुई शान और आज के इस वीडियो में मैं आपको ऐसे कुछ उपाए बताने वाला हूँ कि अगर आप इन्हें फॉलो करेंगे तो आप अपने घर से चूहों का सफाया कर सकते हैं चूहा बहुत साफ देख नहीं सकता लेकिन इसके सूंगने की शक्ती शामदार होती है चूहे को कुछ गंद सक्त नापसंद होती है इन्हें काम में लेकर चूहों को दूर रखा जा सकता है उपाय नमबर एक प्याज ये एक बहुत ही कारगर नैचुरल तरीका है चूहों से मुक्ती पाने का प्याज की गंद ये चूहे परदास्त नहीं कर पाते हैं बस एक प्याज का टुकडा लो और चूहों के छेद के पास ये उसके अंदर रख दीजिए और फिर आप कमाल देखिए उपाय नमबर दो इन्सान के बालों का इस्तमाल घरों में चूहे होने के कारण आतंक सा मचा रहता है जिससे हम जल्दी से जल्दी छुटकारा पाना चाहते हैं तो आप इन्सान के बालों को इस्तमाल में ले सकते हैं ये सबसे रामबान तरीका है चूहों को मारने और उसे छुटकारा पाने का आप इन बालों को चुहें के बिल में फेक दीजिए चुहें इंसान के बालों को देख नहीं पाते हैं और कई बार उन्हें चुहें निगल लेते हैं जिसके कारण चुहें मर जाते हैं उपाया नमबर 3 पीपर मिंट चुहों को पीपर मिंट या पुदीने की गंद बिल्कुल भी पसंद नहीं होती अगर घर में चुहें आतंग मचा रहे हैं तो रूई के कुछ टुकडों में पीपर मिंट को डाल कर उनके होने की पॉसिवल जगा पर रख दीजिए इसकी दुर्गन से चुहें का दम घुटेगा और वो मर जाएगा पीपर मिंट या पुदीना के कुछ फूल या पत्यों को ले अब इन पत्यों को कूट कर घर के दरवासों और खिड़कियों में रख दीजिए कुछ दिनों तक आपको ये उपाय इस्तमान करना चाहिए आपके घर से चुहों का सफाया हो जाएगा चलिए हम बात करते हैं कि चुहों के कारण कौन-कौन सी बीमारिया होती है चुहां कई तरह के बैक्टिरिया, वाइरस और जिवानू का कारण हो सकता है खास तोर से चुहे की दुआरा फैलाया गया मलमूत्र बीमारी का कारण बन सकता है जिसके कारण बुखार, भूक में कमी, सरदर्द, उल्टी वगेरा के लक्षर दिख सकते हैं प्लेग नामक गंभीर बिमारी, चुहों के कारण ही फैलती है, ये तो आप सभी लोग जानते ही होंगे चुहां फूट पॉजनिंग का कारण भी बनता है, चुहे के काटने से रैट बाइट फीवर हो सकता है, जो कई महीनों तर ठेक नहीं होता है चुहे के कारण टाइफस नामक एक बिमारी हो सकती है, जिसमें बुखार के साथ-साथी इसकिन पर रेशेज और सांस लेने में धिक्कत हो सकती है ये हंटा वाइरस नामक बिमारी भी पैदा कर सकता है, जिसमें बुखार होता है और किड्नी पर बुरा असर पड़ता है तो आप नीचे कमेंट करके पूर्च सकते हैं